सरकार ने घरेलू बाजार में चावल, गेहूँ, आटे जैसे अनाज की कीमतों पर लगाम कसने के लिए निर्यात रोक दिया था, लेकिन इनकी कीमत लगातार बढ़ती जा रही है। खाद्य मंत्रालय ने कहा है कि तेज बारिश के कारण पिछले साल की अपेक्षा इस बार इन खाद्य उत्पादों की कीमत में 20 फीसदी तक का उछाल आ चुका है। साथ ही पिछले कुछ दिनों से हो रही तेज बारिश के कारण चावल, गेहूँ और आटे की कीमतों में आगे भी बढ़ोतरी का अनुमान है, जिससे आगे चलकर चावल, गेहूँ और आटे की कीमतों में लगातार तेजी बनी रह सकती है। आपको बता दें कि जब तेज बारिश किसानों की फसलों पर कहर बनकर बरसती है तो किसानों की कड़ी मेहनत पर पूरी तरह से पानी फिर जाता है। कभी-कभी तेज बारिश का कहर किसानों पर कुछ इस तरह बरसता है कि उनके खेतों में खड़ी फसलें पूरी तरह बर्बाद हो जाती हैं। ऐसे ही देश के कुछ हिस्सों में पिछले कुछ दिनों से लगातार तेज बारिश हो रही है, जिससे देश के कई किसानों की धान की फसल पूरी तरह बर्बाद हो गई है। इसमें ऐसे में अनुमान लगाया गया है कि आगे भी बासमती चावल के दाम बढ़ सकते हैं। दरअसल इस सितंबर महीने में आखिर में हुई तेज बारिश ने किसानों की धान की फसल को भारी नुकसान पहुंचाया है। करीब 20 फीसद धान की फसलें खराब हो चुकी हैं। ऐसे में कारोबारियों का कहना है कि आने वाले समय में बासमती चावल की कीमतें भी बढ़ सकती हैं और इसका सीधा असर निर्यात पर पड़ेगा। इस बार बारिश से चावल की क्वालिटी भी चली गई है, जिससे खेत में पानी भरने से दाना काला पड़ सकता है या फिर गल भी सकता है। इस बार की तेज बारिश ने धान की फसलों को इस तरह चौपट कर दिया है कि किसानों को काफी मात्रा में आर्थिक नुकसान उठाना पड़ा है। साथ ही देश भर में तेज बारिश के कारण धान की फसलों में काफी गिरावट दर्ज की गई है। आपको बता दें कि हमारे देश से करीब डेढ़ सौ देशों में बासमती चावल export किया जाता है। अगर इसकी खेती करने वाले प्रमुख राज्यों की बात करें तो इसमें तीन राज्य पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश का नाम सबसे पहले आता है। इसके अलावा पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मेरठ, सहारनपुर, आगरा, अलीगढ़, मुरादाबाद, बरेली के सभी जिलों में बासमती चावल की खेती होती है। यहाँ की मिट्टी और मौसम बासमती चावल की खेती के लिए काफ़ी अनुकूल है। वहीं किसानों के लिए सिंचाई के साधन भी आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। इतना ही नहीं, बासमती चावल का उत्पादन हिमालय की तलहटी में आने वाले इंडो गैंगेटिक प्लेन यानी गंगा के मैदानी इलाकों में भी किया जाता है। इसमें पाकिस्तान के हिस्से वाले पंजाब के चौदह जिले भी शामिल हैं। Bureau report, market times TV.